Hello everyone, my name is Imtiyaz Hussain और आज के इस वीडियो में we are going to talk about the economic importance of fungi. इसमें सबसे पहले यूजफुल एक्टिविटीज़ बात करेंगे, फिर उसके बाद harmful activities that means negative impact. Useful activities में सबसे पहले हम देखेंगे कि कौन से इंपॉर्टेंट मेडिसिन हैं और एंटीबायोटिक्स जो कि हम फंजाई से डिराइव करते हैं। फिर उसके बाद हम देखेंगे फंजाई कौन से इंपॉर्टेंट फंजाई है जिनका Agriculture में बहुत बड़ा रोल है। फिर उसके बाद देखेंगे कौन से इंपॉर्टेंट फूड प्रोडक्ट है और कौन से फंजाई से बनते हैं विद ब्यूटीफुल कलरफुल डायग्राम। फिर उसके बाद हम देखेंगे अल्कोहल प्रोडक्शन में that means fermentation में फंजाई कैसे रोल अपना प्ले करता है। फिर उसके बाद हम देखेंगे कौन से इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक एसिड्स हैं और उनके क्या यूजेस हैं जो कि हम फंजाई से डिराइव करते हैं। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि कौन से इंपॉर्टेंट पिगमेंट्स हैं जो कि फंजाई से डिराइव होता है। फिर देखेंगे फंजाई का रिसर्च में क्या रोल है। फिर यूजफुल एक्टिविटीज़ में लास्ट में हम लोग बात करेंगे white vegetable boneless vegetarian meat mushroom के बारे में। फिर हार्मफुल एक्टिविटीज़ में कौन से ऐसे Poisonous mushroom है, फिर डायग्राम नेचर में आप इनको पहचान सकें। फिर उसके बाद एक टेबल के माध्यम से कौन से इंपॉर्टेंट प्लांट डिजीज़ हैं जो कि फंजाई की वजह से होती है। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि फंजाई जो है ह्यूमन में कौन सा डिजीज़ कॉज करता और कौन से ऐसे फंजाई हैं जो की वजह से आपके एलर्जी होती है वो डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद कौन से ऐसे फंजाई है जो कि आपके फूड को ख़राब करता है। फिर उसके बाद हम कुछ फंजाई के नाम देखेंगे जो कि आपके मीट को ख़राब करता है। और यूज़फुल एक्टिविटीज़ में फंजाई का सबसे पहला मेडिसिन में बहुत बड़ा रोल है। That means they have an broad economic importance आपका फंजाई का एग्जिस्ट करता है medical industry में। क्यों? क्योंकि फंजाई या फंजाई के प्रोडक्ट को बहुत सारी ह्यूमन और एनिमल के डिजीज़ को क्योर करने में यूज़ करते हैं। हमारे पास एक इंपॉर्टेंट ड्रग है that is the ephedrine drug, जो कि जनरली हम किसके लिए यूज़ करते हैं। यहाँ पे Ephedrine का टैबलेट रखा हुआ है, ये सिरप रखा हुआ, और जनरली हमें छाती रिलेटेड प्रॉब्लम हो, खांसी हो रहा हो, asthma हो या नज़ल ट्रबल हो, उसमें ये Ephedrine ड्रग यूज़ होता है। और पुराने ज़माने में Ephedrine जो है ना इफिड्रा प्लांट से हम डिराइव करते थे। ये इफिड्रा का डायग्राम में देख सकते हैं, ये इफिड्रा जेराडियाना है जो कि लद्दाख कश्मीर एरिया में होता है और ये इंडेंजर्ड प्लांट है। और आज के डेट में अगर हम Ephedrine ड्रग इस प्लांट से डिराइव करता ना, ये प्लांट जो है वो एक्सटिंक्ट कर जाता। बट हमारे पास गुड न्यूज़ ऐसा है कि आज के डेट में ये एक आपको फंजाई है that is the unicellular fungi yeast. Yeast के माध्यम से बाय benzaldehyde treatment के थ्रू हम Ephedrine ड्रग को जो है ना वो डिराइव करते हैं और यूज़ करते हैं। उसी तरह से हमारे पास एक इंपॉर्टेंट अल्कलाइड होता है that we called in ergot, जो कि हमारे फंजाई डिराइव होता है Calviceps purpurea, जो कि आपके वीट और राई के ऊपर ग्रो करता है। और ergot जो अल्कलाइड होता है ना, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जनरली आपका ये जो ergot जो है ना उन ड्रग में यूज़ होता है जो कि आपके यूट्रीन कंट्रेक्शन, जो डिलेड चाइल्ड बर्थ में यूज़ होता है। प्लस यहाँ पे एक, यहाँ पे अगेन आप देख सकते हैं डायग्राम में एक टैबलेट का रखा हुआ है Ergomar, जो कि इसमें आपका Ergotamine, that means ergot के जो है ना आपके alkaloids होते हैं, और ये जो है ना आपके prevention and treatment of migraine, एक तरह से आपका हेडेक होती है, ठीक है, सिर में दर्द होती है, उसको सही करने में यूज़ होता है।
उसी के साथ हमारे पास फंजाई है that we called it in a giant puff ball. ये देख सकते हैं डायग्राम में, नीचे देखिए ये वाला giant puff ball है और ये फंजाई नेचर में आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। और इस फंजाई के खाने से जो है ना ये that prevents the stomach tumour, stomach में ट्यूमर्स नहीं होगा तो आपका आप वहाँ पे कैंसर सेल बनने के चांसेस बिल्कुल होंगे ही नहीं। फिर उसी के साथ साथ हमारे पास विटामिन के जो टैबलेट्स होता है ना उसमें भी हमारे कुछ फंजाई का रोल है। Vitamin B complex, riboflavin, vitamin D के बनाने में हमारे Yeast, पेनिसिलियम और एस्परजिलस का भी यूज़ होता है। फिर उसके बाद अगर हम एंटीबायोटिक्स की बात करें तो एंटीबायोटिक्स सबसे पहले होते क्या हैं? एंटीबायोटिक्स एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि हम एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लेते हैं, प्लस वो सब्सटेंस जो है ना किल करने के लिए यूज़ करते हैं दूसरे पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को। और एंटीबायोटिक जो है ना अपने आप में बहुत बड़ा डिस्कवरी था साइंस फील्ड में। और फर्स्ट एंटीबायोटिक जो है ना आपके Penicillin जो है उसको डिराइव करा था Penicillium notatum, और इसे वंडर ड्रग भी कहा जाता है, जिसे दूसरे पैथोजेनिक जो कि डिजीज़ कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने में यूज़ होता है। इसको फॉर the first time आपका डिस्कवर करा था सर Alexander Fleming. उसी तरह से हमारे पास कुछ एंटीबायोटिक्स के नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं। सेफेलोस्पोरिन जो कि है, सेफेलोस्पोरियम जो है वहाँ इसके स्पीशीज से डिराइव करते हैं। Penicillin यहाँ पे देखिएगा पेनिसिलियम क्राइजोजिनम, अभी जस्ट हम लोगों ने देखा नोटेटम, that means Penicillin सिर्फ नोटेटम से नहीं डिराइव होता, पेनिसिलियम क्राइजोजिनम से भी derive. Now role of fungi in agriculture, सबसे पहला यहाँ पे रोल है fungi will act as in a biopesticide. सबसे पहले ये जानिए कि पेस्टिसाइड्स क्या होते हैं। पेस्टिसाइड्स वो इंसेक्ट्स होते हैं जो कि अनवांटेड होती है और डिस्ट्रक्टिव होती है नेचर में, जो कि हमारे फील्ड को ख़राब करता है, जिसकी वजह से प्रोडक्टिविटी कम होती है। Biopesticides means, bio means living means यहाँ पे फंजाई को हम यूज़ करके किसको, वो पेस्ट को मारने के लिए यूज़ करते हैं, तो that means they act as an biopesticide, जिसकी वजह से हमारा ये क्या करता है, prevention and treatment of many plant disease जो कि आपके इंसेक्ट मीन्स पेस्ट की वजह से होती है। यहाँ पे एग्जाम्पल है आपका Beauveria bassiana, ये देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला जो है ना आपको पाउडर फॉर्म में मिल जाएगा जो फंजाई। इसको जब मान लीजिए आपके फील्ड पे बहुत सारे इंसेक्ट्स आए, उस पर अगर छिटक दोगे तो क्या होगा, इसके जो पाउडर फॉर्म में स्पोर्स होंगे, इसके स्पोर्स उस इंसेक्ट के ऊपर जर्मिनेट करेगा। जर्मिनेट करने के बाद जो है ना वो होस्ट के अंदर भी चला जाता है और अल्टीमेटली आपके उस इंसेक्ट को मार देता है। और उसी के साथ साथ फंजाई जो है ना सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन करने में और बढ़ाने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है by acting as an decomposers. हमें पता है कि प्लांट्स जो होता है आपके consumer dead and decaying organic matter जो होता है ना वो जो है प्लांट के सारे पतझड़ के मौसम में गिर जाते हैं। अगले साल हम देखते हैं तो कोई भी आपको नहीं दिखता वहाँ पे। एक्चुअली वो जो प्लांट्स जो होते हैं ना, प्लांट के लीफ जो है ना वो सट जाते हैं और वहाँ पे सटने का काम जो है ना वो एंजाइम जो प्रोडक्शन जो है ना आपके bacteria as well as fungi will act as an decomposers, और जिसकी वजह से सॉइल की फर्टिलिटी जितने भी न्यूट्रिएंट्स आपके लीफ में था वो फिर से सॉइल में चला जाएगा। और इसी के साथ साथ जो है ना फंजाई जो है ना आपके बायो जियो केमिकल साइकिल में भी मदद करता है। That means यहाँ पे जो भी न्यूट्रिएंट की साइकिलिंग होती है आपके फंजाई और बैक्टीरिया का बहुत बड़ा रोल है। उसी तरह से हमारे पास एक इंपॉर्टेंट फंजाई है, that is the we called it in a mycorrhizal fungi.
mycorrhizal fungi क्या होती है? ये फंजाई का एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है with the roots of higher plant. यहाँ पे इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि एक प्लांट है और इसके रूट देखिए जो कि आपके ग्रे कलर से दिखाया गया और यहाँ पे एक फंगस जो है ना एक्टोमाइक्रोफंगस ग्रो कर रहा है और ये फंगस देखिए इसके माइसीलियम जो है ना इस रूट के पास भी पहुँचा है और बदले में ये क्या करता है देखिए यहाँ पे जो है ना इस फंजाई को फूड और शेल्टर मिलता है इस ट्री से, बट इन रिटर्न जो है ना इस रूट का सरफेस एरिया बढ़ जाता है, बढ़ा देता है, जिसकी वाटर वाटर और मिनरल का एब्जॉर्प्शन बहुत ज़्यादा होता है। यहाँ पे इस डायग्राम में देख सकते हैं विदाउट माइक्रोराइजा इसका रूट का सरफेस और विथ माइक्रोराइजा जब फंजाई इसके साथ अटैच करेगा तो कितना इसका सरफेस एरिया बढ़ जाता है। चीज़ यहाँ पे फंगस जो है ना that means protect भी करता है आपके रूट्स को। नेक्स्ट है role of fungi in food industry. देखिए फंजाई एज ए फूड हम लोग खाते भी हैं और फर्मेंटेशन में तो इनका रोल है ही, अभी देखेंगे। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट स्पीशीज है Yeast का, Saccharomyces cerevisiae. ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि is a important source of food. यहाँ पे हम इसके माध्यम से हम Yeast केक्स बनाते हैं और Yeast केक्स कैसे बनाते हैं, by mixing a large number of yeast cell. Yeast cell आपको मार्केट से ऐसे मिल जाएगा इस फॉर्म में। देखिए यह है कि आपका देखिए बॉटल में Yeast है और इसमें हम inert substance that mean starch को मिक्स करेंगे Yeast सेल के साथ तो आपके Yeast केक बनेंगे। और Yeast केक जो है ना baking industry में जहाँ पे ब्रेड बनते हैं या केक्स बनते हैं उसमें बहुत बड़ा रोल है और ब्रेविंग इंडस्ट्री में भी। Yeast के सेल को हम एज इट इज़ भी खा सकते हैं because it is rich in protein. और याद रखिएगा ड्यूरिंग अल्कोहलिक फर्मेंटेशन हमारा ब्रेड, ये एक ब्रेड है, ये भी एक ब्रेड है, इस ब्रेड में जो है ना Yeast के सेल को यूज़ करके बनाया गया इस ब्रेड को without the use of yeast cell. तो डिफरेंस देखिएगा, जब Yeast सेल को यूज़ करेंगे ना तो आपका ब्रेड आपका फूला होगा और सॉफ्ट होगा, अगर नहीं करेंगे तो वो हार्ड होगा और छोटा होगा। That means ये कैसे होता है यहाँ पे याद रखिएगा, फर्मेंटेशन के टाइम हमारे C O two as a bubbles निकलते हैं और यही बबल जो है ना जब निकलेगा तो आपके ब्रेड जो है ना वो फूल जाती है और स्पॉन्जी इन अपीयरेंस होता है, जिसकी वजह से ब्रेड आपका सॉफ्ट होता है। और याद रखिएगा जब आप ये Yeast केक्स को जो है ना लार्ज स्केल के प्रोडक्शन करें तो that we called it in a microbial farming. उसी तरह से कुछ फंजाई जो होती है that biomass, उनके ड्राइड बायोमास को हम खाते हैं as a protein, that we called it in a fungal protein और माइक्रोप्रोटीन। तो फिर उसके बाद हमारे पास फूड में ही हमारे पास कुछ फूड के प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि चीज़ जो है ना, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ना आपके पेनिसिलियम के स्पीशीज़, दो स्पीशीज़ हैं, इनको यूज़ करके बनाया जाता है। ये चीज़ें आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा और ये बहुत ही डिलीशियस और न्यूट्रिशियस होता है ये चीज़। उसी तरह से हमारे पास एक प्रोडक्ट होता है Quron, ये बहुत एक, एक मीट का सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट है और जनरली जो है ना हम एक fungi that is the Fusarium venenatum से डिराइव करते हैं। When Fusarium venenatum ये डायग्राम में देख सकते हैं राइट साइड में कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा और ये इसका प्रोडक्ट जो है ना वो आपको Quron इससे पैकेट्स में आते हैं।
हमारे पास उसके साथ एक इंपॉर्टेंट फूड प्रोडक्ट है that is the tempeh. और टेम्फे जो है ना लिग्यूमिनस सीड को हम फर्मेंट करते हैं by the fungus that is called Rhizopus oligosporus. ये देख सकते हैं डायग्राम में Rhizopus oligosporus और ये टेम्फे जो है ना इन जो है फूड का डायग्राम दिखाया गया, इस तरह से देखने को मिलता है। उसी तरह से हमारे पास एक और फूड प्रोडक्ट है that is the miso. ये मीसो जो है ना आपके सोयाबीन जो पेस्ट जो है ना उसमें हम मिक्स करते हैं एस्परजिलस ओरिजाई, उसके बाद जाके हमारा मीसो फूड प्रोडक्ट बनता है। ये जनरली ओरिजाई इसलिए लिखा हुआ है आपके राइस के ऊपर आपको जनरली देखने को मिलता है ये वाला फंगस। हमारे पास एक इंपॉर्टेंट अनदर फूड आइटम है that is the सूफू, और ये जो है आपके म्यूकर के स्पीशीज से बनते हैं, ये डायग्राम देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा role of fungi in alcohol production. यहाँ पे याद रखिए कि इंपॉर्टेंट एंजाइम है हमारे पास जो कि प्रोड्यूस होता है Yeast से, यूनिसेलुलर fungi से, that is responsible for alcohol fermentation. क्या है यहाँ पे इस डायग्राम में समझिएगा। ये हमारे पास रॉ मटेरियल है, ग्रेप्स भी हो सकता है, सीरियल्स भी है, शुगर केन, बार्ले, कुछ भी हो सकता है। इन प्लांट्स में हमारे पास शुगर्स रहते हैं that we called it fermentable sugars in the form of sucrose, glucose, maltose. ये माल्टोज का केमिकल स्ट्रक्चर है। अब ये शुगर जो है ना इनमें हम जब आपके Yeast ऐड कर देते हैं, सेकेरोमाइसिस यहाँ पे दिया हुआ है, या Yeast सेल ऐड कर देंगे ना, ये Yeast सेल क्या कर देगा, ये Yeast सेल जो है ना आपके ग्लूकोज को इथेनॉल में या अल्कोहल बना देगा, प्लस कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे रिलीज होगा। फर्मेंटेशन क्या होता है, ये एक ऐसा मेटाबॉलिक प्रोसेस है जिसमें एक ऑर्गेनिज्म आपका कार्बोहाइड्रेट, शुगर, ग्लूकोज को किस में कन्वर्ट कर देगा, अल्कोहल प्लस वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है। उसी तरह से यहाँ पे याद रखिएगा वाइन जो है ना आपके एक फंगस से बनता है, यहाँ पे याद रखिएगा सेक्रोमाइसिस का स्पीशीज, और इसमें अल्कोहल का कंसंट्रेशन जो है ना वो लगभग 14% होता है। उसी तरह से हमारे पास बियर जो है ना, बियर में अल्कोहल का कंसंट्रेशन जो है थ्री टू एट परसेंट होता है, और ये बियर जो है ना Saccharomyces cerevisiae को यूज़ करके बार्ले प्लांट से हम बार्ले के सीड्स को यूज़ करके बनाते हैं। उसी के साथ हमारे पास एक बियर है अफ्रीकन इंडिजिनस बियर जो कि आपके एस्परजिलस फ्लेवर्स को यूज़ करके बनाते हैं। यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, बियर, अल्कोहल या जो आपके वाइन्स होते हैं ना, that are very harmful for your health, इसीलिए आपको कभी कंज्यूम नहीं करना चाहिए, और यहाँ पे इसीलिए मैंने थम्स डाउन किया हुआ है। Now next है हमारा role of fungi in organic acid production. यहाँ पे याद रखिएगा बहुत सारे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक एसिड्स हैं जो कि हम फंजाई से डिराइव करते हैं। याद रखने के लिए यहाँ पे मैं एक एग्जांपल आपको हिंट दे देता हूँ। ये जितने भी स्पीशीज़ हैं ना एस्परजिलस के स्पीशीज़ से मोस्टली आपके ऑर्गेनिक एसिड, सिट्रिक एसिड हुआ, ग्लूकोनिक एसिड हुआ, ससिनिक एसिड हुआ, ये डिराइव करते हैं। प्लस यहाँ पे इनके एप्लीकेशन जो है ना सब में आपको नीचे वाले दो छोड़ के सब में फूड एडिटिव मिलेगा। तो सिंपली आप इस एसिड का नाम रख, याद रखिएगा, एस्परजिलस लिख लीजिएगा और फूड एडिटिव सब में ऐड कर दीजिएगा। फूड एडिटिव क्या होता है, जनरली आपके पास मार्केट में जो जूस आते हैं या फूड के प्रोडक्ट्स आते हैं उसमें यूज़ करते हैं। उसमें क्या मदद करेगा फूड एडिटिव, ये एसिड्स क्या करेगा, एक तो फ्लेवर को जो है ना उसके जो टेस्ट को है ना वो थोड़ा सा बढ़ा देगा, प्लस ये जो है ना आपका खाना जो है वो फूड प्रोडक्ट ज़्यादा देर तक चले उसी लिए एज ए प्रिजर्वेटिव यूज़ होता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट आपके ऑर्गेनिक एसिड है। Now next है हमारा role of fungi in enzyme preparation. हमारे पास एक इंपॉर्टेंट एंजाइम है जाइमेज, जो कि आपके Yeast that is Saccharomyces cerevisiae को यूज़ करके बनाते हैं। और जाइमेज कब यूज़ करता है, जब आपका पेनक्रियास जो है अच्छे से काम ना करे उस टाइम आपके डाइजेस्टिव एंजाइम जो है ना as a digestive enzyme zymase को यूज़ करते हैं। अमाइलेज एंजाइम हमारे पास इंपॉर्टेंट एंजाइम है that is derive from Aspergillus oryzae और इनका फंक्शन है आपके कार्बोहाइड्रेट को सिंपल शुगर में तोड़ना। हमारे पास एक इन्वर्टेज इंपॉर्टेंट एंजाइम होता है जो कि आपका अगेन Yeast से डिराइव होता है और इसका इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा है। हमारे पास एक इंपॉर्टेंट एंजाइम है सेलुलेज, जो कि आपके फंजाई ट्राइकोडर्मा रिसे से डिराइव होते हैं और सेलुलेज जो एंजाइम जो है ना आपके टेक्सटाइल और पेपर इंडस्ट्री जहाँ पे होती है और बायोफ्यूल जहाँ पे बनती है वहाँ पे ज़्यादा यूज़ होता है। ये आपके दो प्रोडक्ट हैं डाइजेस्टिन, पॉलीजाइम, ये कुछ प्रोडक्ट्स हैं जिसमें आपके जो है ना एंजाइमेटिक एक्टिविटी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं जब आपको पेट स्टोमक रिलेटेड, जब आपके खाना पचाने में आपको दिक्कत हो रही हो उस टाइम यूज़ करते हैं। और इनको जो है ना एस्परजिलस फ्लेवस और एजाई को यूज़ करके बनाते हैं। ये दो प्रोडक्ट आप लोग देख सकते हैं डाइजेस्टिव एंजाइम। यहाँ पे देखिए सिरप है जो कि एक डाइजेस्टिव एंजाइम है, इसमें फंगल डायस्टेज आपका लिखा हुआ है इधर ही। फिर उसके बाद नेक्स्ट है हमारा पिगमेंट प्रिपरेशन। बहुत सारे ऐसे पिगमेंट्स हैं जो कि एक हमारा पिगमेंट है कैटेनारिन, जो कि एक रेड पिगमेंट है जो कि आपके हेलिमेंथोस्पोरियम स्पीशीज जो आपके फंजाई है वहाँ से डिराइव होती है। फिर उसी के साथ हमारे पास नेक्स्ट एक आप आपके पास है स्पाइनोलोसिन, दैट एक ब्लू कलर पर्पल कलर का एक पिगमेंट है that is derive from Penicillium spinulosum. ये टर्म से ही आप याद रखिएगा। मेरून एक पिगमेंट होती है जो कि आपका एस्परजिलस के स्पीशीज से डिराइव होता है। यहाँ पे ये याद रखिएगा फंगल पिगमेंट्स के जो है ना बहुत सारे बायोलॉजिकल एप्लीकेशन है, because in pigments के एंटी माइक्रोबियल, एंटी ऑक्सीडेंट और एंटी कैंसर और साइटोटॉक्सिक एक्टिविटीज़ देखी गई है। और उसी के साथ ये चीज़ याद रखिएगा ये फूड और health care industry that mean medicine में भी यूज़ होता है, मगर यहाँ पे प्रिकॉशंस ये याद रखना है कि वो जो पिगमेंट है जो ना टॉक्सिसिटी टेस्ट पास करे और क्वालिटी टेस्ट। फिर उसके बाद नेक्स्ट है हमारा हार्मोन प्रोडक्शन में भी जिबरेलिन आप लोगों ने सुना है, इसको for the first time Kurosawa ने डिस्कवर करा था। एक राइस में डिजीज़ हो रहा था, फुलिश सीडलिंग डिजीज़, और इस राइस में बाद में देखा गया तो एक्चुअल में इस राइस को एक उसने इंजेक्ट करा था फंजाई ने, that we called it in Gibberella fujikuroi. और यही फंजाई फ्यूजिकोराई फ्यूजिकोराई उस राइस में जो है ना जिब्रेलिन बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन कर रहा था, तो वो राइस के सीडलिंग है ना ज़रूरत से ज़्यादा लंबे हो रहे थे। और ये जो लंबे होने का मतलब ये नहीं कि प्लांट अच्छे हो, बाद में जाके वो वहाँ पर प्रोडक्टिविटी जो है ना बहुत ज़ीरो था। और आज के डेट में इसी Fungi को, जिब्रेला फिजिकुराई को हम जिब्रेलिन एसिड के प्रोडक्शन में, ठीक है, कमर्शियल प्रोडक्शन में यूज़ करते हैं। Now role of fungi in research, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट हमारे पास फंगस है न्यूरोस्पोरा क्रासा को आपकी जेनेटिकल स्टडी में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, याद रखिएगा, क्योंकि इस फंजाई को ग्रो कराना बहुत ही आसान है। सेकंड चीज़, इसका लाइफ साइकिल जो है ना वो हैप्लॉइड फेज में ही निकल जाता, तो हम इसको जेनेटिक्स में, डेवलपमेंटल Biology और मॉलिक्यूलर Biology में as a model organism use करते हैं। Now useful activity में लास्ट में हम पढ़ेंगे about the mushroom that is also called white vegetable और बोनलेस वेजिटेरियन मीट। देखिए फंजाई जो है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट मशरूम जो है ना न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराता है ह्यूमन बीइंग को। आप सब लोगों ने मशरूम खाया होगा। और मशरूम एक्चुअल में क्या होते हैं, मशरूम एक्चुअली आपके स्पोर बियरिंग जो फ्रूटिंग बॉडी ऑफ फंगस होती है उनको हम लोग मशरूम कहते हैं, जो जनरली आपके सॉइल के ऊपर निकल के आते हैं। मशरूम का इंपॉर्टेंस क्यों है यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा। मशरूम में आपका प्रोटीन का कंटेंट जो है ना 19 टू 35% प्रोटीन होता है। एक राइस में देखा जाए तो 7.3%, एक वीट में देखा जाए तो प्रोटीन का कंटेंट ऑलमोस्ट 13% और मिल्क में देखें तो आपका 25%। मगर यहाँ पे हम देख सकते हैं कुछ मशरूम में आपका प्रोटीन का कंटेंट जो है ना अराउंड 35% होता है, मीनिंग मीन्स मिल्क से भी ज़्यादा होता है। That's why mushroom का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। और एक चीज़ ये भी याद रखिएगा, मशरूम जो है ना इसमें कमर्शियली ग्रो कराना बहुत आसान है और बहुत ही कम समय में हमारे पास मशरूम जो है ना हम कल्टीवेट करके हमारा फ्रूटिंग बॉडी निकल के आता है। और उसी के साथ साथ मशरूम में जो है ना प्रोटीन के साथ साथ कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और इम्पोर्टेंट मिनरल्स और विटामिन्स भी होते हैं। इंडिया जो है ना बहुत पिछले कुछ दिनों से मल्टी मशरूम कल्टीवेशन जो है ना बहुत ही ज़्यादा ये जो है इंडस्ट्री ग्रो कर रहा है। और हमारे यहाँ पे चार तरह के मशरूम को जनरली ग्रो किया जाता है, जिसमें हमारा पहला यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं बटन मशरूम जो कि एगेरिकस के स्पीशीज़ को कहा जाता है। सेकंड है हमारा ऑयस्टर मशरूम जिसे प्लेरोटस के स्पीशीज़ को ऑयस्टर मशरूम कहा जाता है। एक हमारे पास है पेडी स्ट्रॉ मशरूम, ये इस डायग्राम में आप लोग देख सकते हैं वल्वरिला। और एक हमारे पास मिल्की मशरूम होती है, ये आप डायग्राम में देख सकते हैं। एक फर्स्ट वाला बटन मशरूम, ये वाला आपका oyster, paddy straw mushroom and milky mushroom. ये चार ऐसे मशरूम हैं जिनको हम ना these all are eatable और that are very delicious as well as proteinaceous. तो यहाँ पे बीच में मैं अपने बुक के बारे में बताऊँ, टेक्स्ट बुक ऑफ बॉटनी जिसके वॉल्यूम फर्स्ट में माइक्रोब्स के अंदर आपको वायरस और बैक्टीरिया का डिटेल मिलेगा। क्रिप्टोगेम्स के अंदर आपको अलगी, फंजाई, लाइकन, ब्रायो, टेरिडो बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करा हुआ, जिम्नोस्पर्म भी अलग से डिस्क्राइब करा हुआ। ये बुक का कवर पेज है। और इस बुक की दो यूनिक फीचर्स की बात करें तो इस बुक में जितने भी टॉपिक्स आपको मिलेंगे ना वो सारे बुलेट पॉइंट फॉर्म में है, पैराग्राफ फॉर्म में बिल्कुल नहीं। दूसरा चीज़, इस बुक में मैक्सिमम टॉपिक का एक्सप्लेनेशन जो है ना विद ब्यूटीफुल कलरफुल डायग्राम आपको इसी, इसी यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। ये बुक का I S B N number है। और इसी के साथ अगर आपको बी एस सी के मेरे सारे वीडियोस अगर देखना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन दोनों का लिंक है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं।
Now we are going to talk about the harmful activities. अभी जस्ट हम लोगों ने पढ़ा कि मशरूम जो है ना वो इटेबल होता है और हाईली आपका प्रोटीनिशियस होता है, but on the other side हमारे पास ऐसे भी Mushrooms हैं जो कि which are poisonous in nature, जिसको आप रात में डिनर में खाओगे तो सुबह आप उठोगे नहीं। तो यहाँ पे हमारे पास कुछ Poisonous mushroom है और नेचर में आप कैसे जानोगे यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं। सबसे पहला वाला है that is the Amanita phalloides, जिसे डेथ कैप भी कहते हैं, एंड ये जो है ना सबसे Poisonous mushroom जो है ना आज के डेट में इस दुनिया पे मानी जाती है और इसको आप एक बार खा लोगे तो आपके बचने के चांसेस बहुत ही कम है। नेक्स्ट वाला मशरूम सेकंड डायग्राम में आप देख सकते हैं that is the Amanita muscaria, ये भी पॉइजनस होती है। थर्ड वाला mushroom that is the Agaricus xanthotherma, देखिए ये वाला डायग्राम देख सकते हैं, नेचर में आप इसको ऐसे पहचानिएगा। उसके बाद हमारे पास एक मैजिक मशरूम है लास्ट वाला। ये चारों मशरूम जो है ना that are poisonous in nature. Nature में आपको यहाँ पे देखिएगा ना ब्राउनिश कलर का इसका हेड होगा, ये तो रेडिश कलर का है, ये समवॉट डार्क ब्राउनिश कलर का, ये तो और ब्राउनिश कलर का है। That means white colour को छोड़ के ब्राउनिश कलर के हो तो आप जनरली अवॉइड करिएगा और दूसरे कलरफुल अगर इसमें हो तो। Now next है हमारा प्लांट डिजीज़। देखिए बहुत सारे यूजफुल एक्टिविटीज़ पढ़ा, बट बहुत सारे ऐसे प्लांट डिजीज़ हैं जो आपके फंगस से होता है। ये डिजीज़ का नाम है इस कॉलम में, ये फंगल पैथोजन का नाम है जिसकी वजह से आपका डिजीज़ होता है और किस क्रॉप के ऊपर ये इन्फेक्शन कॉज करता है। सबसे पहले देखिएगा अर्ली ब्लाइट जो है ना that is cause by Alternaria solani और ये पोटैटो प्लांट्स में होता है। ये अर्ली ब्लाइट का डायग्राम में देख सकते हैं, सिम्टम्स लीफ पे आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। लेट ब्लाइट जो है आपका फाइटोपोथेरा इन्फेस्टेंस जो कि पोटैटो में होता है और ये जो है इसके सिम्टम्स है डायग्राम में देख सकते हैं। डैम्पिंग ऑफ आपके पाइथियम के स्पीशीज से होता है, ये एक हेल्दी सीडलिंग है। जब आपका डैम्पिंग ऑफ पाइथियम इन्फेक्ट करेगा तो ये जो है ना जहाँ से इनका सॉइल से जस्ट अबोव के ऊपर ये फंगस जो है अटैक करता है, जिसकी वजह से आपका जो सीडलिंग है जो है ना वो स्टार्टिंग में ही वहीं पर गिर जाएगा। जैसे और उसी तरह से हमारे पास है leaf blight, Fusarium wilt, sheath blight, कौन कौन से प्लांट में होता है ये सब यहाँ पे याद रखिएगा। उसके साथ साथ हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट डिजीज़ है, downy mildew of grapes, ergot of rye, apple scab disease, ये कुछ ऐसे डिजीज़ हैं जो कि प्लांट में होते हैं। फिर उसके बाद अगर हम पढ़े तो role of fungi in humans में फंजाई कौन से ऐसे डिजीज़ कॉज करता है, तो इसमें देखिए यहाँ पे डिजीज़ का नाम और उसमें फंगस का नाम दिया हुआ है। जैसे कि आपका है रिंग वॉर्म, देखिए डर्मेटोफाइट्स की वजह से, ट्राइकोफाइटोन की वजह से होता है, एस्परजिलोसिस एस्परजिलस स्पीशीज़ की वजह से होता है, candidiasis that is caused by Candidiasis albicans. तो ये कुछ आपके डिजीज़ और कॉजल ऑर्गेनिज्म ह्यूमन में याद रखिएगा यहाँ से। फिर उसके बाद कौन से ऐसे फंजाई है जो कि एलर्जी कॉज करता है, तो अल्टरनेरिया जो है रेस्पिरेटरी एलर्जी का कराता है, एस्परजिलस जो है again respiratory allergy, Helminthosporium skin allergy कराता है, फ्यूजेरियम जो कि स्पीशीज जो है ना वो आपकी अगेन स्किन एलर्जी कराता है, ये भी यहाँ से आप लोग याद रखिएगा। उसी तरह से हमारे पास जो खाना रखा जाता है वो ख़राब हो जाता है बैक्टीरिया की वजह से और फंजाई वहाँ पे जनरली ग्रो करते हैं। और ब्रेड के ऊपर आप लोगों ने देखा होगा एक फेमस आपका फंजाई ग्रो करता है, that is the bread mould, we called it in a Rhizopus.
उसी तरह से आपके खाना जो पुराना खाना जो है ना उनका जो ख़राब हो जाता है that is due to the bacterial and fungus. और फंगस में कुछ कॉमन है राइजोपस, अल्टरनेरिया, फ्यूजेरियम और क्लेडोस्पोरियम। उसी तरह से हमारे पास जो इंपॉर्टेंट टिम्बर वुड जो होते हैं ना उसको भी डिस्ट्रक्शन कराता है, उसको भी ख़राब करता है आपके फंजाई। फंजाई जो है आपके डेड वुड के ऊपर अटैक करता है। और कुछ ऐसे फंजाई है जो कि आपके लिविंग प्लांट पे पैरासिटिक होती है, that is Armillaria, ये याद रखिएगा, which is also called honey fungus. हमारे पास लास्ट में कुछ एक, दो स्पीशीज़ हैं जो कि आपके मीट को ख़राब करता है, that meat spoilage is caused by Cladosporium herbaceum और पेनिसिलियम एक्सपेंसम। जिस यहाँ पे जितने भी वीडियोस मैं बनाता हूँ बहुत ही मेहनत से बनाता हूँ और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो जो है ना आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you so much.